आदाब, नमस्कार। इस्तकबाल है आपका हमारे प्रोग्राम Guftgoo में और आज हमारे साथ मौजूद हैं अदाकार विंदू दारा सिंह।
बिंदु दारा सिंह फिल्मी दुनिया का एक जाना माना नाम। एक मई 1964 को मशहूर पहलवान और अदाकार दारा सिंह के घर पैदा हुए। बिंदु दारा सिंह ने साल उन्नीस सौ चौरानवे में फिल्म करण से अपने करियर की शुरुआत की और इसके बाद इन्होंने साल उन्नीस सौ छियानवे में पंजाबी फिल्म रब दियां रखा में काम किया और साथ ही गर्व, हाउसफुल, कमबख्त इश्क, सन ऑफ सरदार जैसी बड़ी और सुपरहिट फिल्मों में अलग-अलग किरदार भी अदा किए। यही नहीं, टेलीविजन सीरियल जय वीर हनुमान में ये हनुमान के रोल में नजर आए और साथ ही कई मशहूर टेलीविजन सीरियल्स और पंजाबी फिल्मों में भी इन्होंने अपनी अदाकारी के जौहर दिखाए। इसके अलावा बिग बॉस और नच बलिए जैसे हिट रियलिटी शोज का भी ये हिस्सा रहे और बिग बॉस थ्री का खिताब भी इन्होंने जीता। फिल्मों के अलावा बिंदु दारा सिंह असल जिंदगी में अपनी जिंदा दिली और मजाहिया अंदाज के लिए जाने जाते हैं और इनकी ये ख्वाहिश है कि ये अपने काम से इसी तरह लोगों को एंटरटेन करते रहें।
बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे शो Guftgoo में।
बस ठीक है जी, पंजाबियों को बुलाया Guftgoo में, किधर हूतू तूतू ना हो जाए कबड्डी। स्टार्ट कीजिए, welcome
जी, आप एक लेजेंडरी दारा सिंह जी के बेटे हैं, तो जाहिर सी बात है कि आपके घर में बड़े-बड़े लोगों का, बड़े-बड़े फिल्म स्टार्स का आना जाना रहता होगा।
जी। बिल्कुल बिल्कुल।
तो बचपन में ही क्या ऐसा आपने सोच लिया था कि मैं एक्टर ही बनूंगा उन्हें देखकर?
एक्चुअली ऐसे ही होता है, अ, बचपन में जब आपके मुंह पे मेकअप लग जाता है तो आप थोड़ा सा वो दिमाग में घूमता रहता है।
जी।
अ, तो मैंने बचपन में ही सोच लिया था कि मैं एक्टर बनूंगा, लेकिन मैं मेरी बहुत पतला छोटा सा बच्चा था, तो जब टीचर पूछती थी क्या बनेगा तो मैं कुछ और लिखता था, डॉक्टर, पायलट, लेकिन दिमाग में सोचा था एक्टर ही बनना है।
हम्म, हम्म। अच्छा। अच्छा, वो आपके जहन में पहले से ही था।
<laughs> बिल्कुल, क्योंकि हम वो एटमॉस्फेयर में जब बड़े होते हैं तो होली के लिए राज जी के जाना जाना, हमारे घर पे धर्म जी का बहुत आना, प्राण साहब आ रहे हैं, कभी कोई आ रहा है, तो फैमिली के जैसा हो जाता है, एक वन बिग फैमिली एंड मज़ा आता है।
जी। हम्म।
डैड के रेसलिंग वाले भी बहुत कोशिश करते थे मुझे ले जाने, लेकिन मैं वो डैड बोलते थे अगर ये जो बच्चा चाहता है वो करे, कभी लाइफ में उनने इम्पोज नहीं किया।
अच्छा।
तो हमारा तो दिल में एक्टिंग थी और वही किया।
अच्छा, तो तो उन्होंने शुरू से ऐसे ऐसा माहौल दिया कि आप जो बनना चाहें वो बन सकते हैं।
बिल्कुल, अपनी ड्रीम बच्चों पर इम्पोज ना करें। बच्चों के अलग लाइन होती है जो उनने दिमाग में उनका जो जो उनको सूट करता है वो अपने आप सोच सकते हैं।
जी।
आप अपना नहीं मैं नहीं कर पाया तो तू करेगा, वो गलत है आई थिंक। तो all parents should listen to that.
जी जी जी। और हमने एक बात सुनी है आपके लिए कि आपको मैंने प्यार किया सबसे पहले ऑफर की गई थी, लेकिन आपने मना कर दिया था।
हाँ, ये काफ़ी सच है।
कितना सच है?
वो मुझे पता नहीं कि सलमान का रोल था या मोनीश का था या किसका था।
जी।
मेन चीज़ है कि हमारे रोशन तनेजा जी थे जो एक्टिंग के कोर्स चलाते थे, वहाँ सूरज जी आए थे, उन्हें अच्छी लगी मेरी एक्टिंग और उन्होंने कहा भाई विंदू तू मेरे से मिलना।
हम्म। हम्म।
तो मैंने जब डैड से बात की, हमने कहा यार वो तो अलग टाइप की पिक्चरें बनाते थे, सूरज जी आके इतनी फैंटेस्टिक पिक्चर बनाएंगे और जो राजश्री फिल्म्स बनाते थे उसे चेंज करेंगे, ये हमें पता नहीं था।
हम्म।
तो हमारे नसीब में नहीं थी और उनके नसीब में थी, उन्हें मिली।
लेकिन बाद में आपको थोड़ा अफसोस तो रहा होगा।
अफसोस आपको समझना पड़ेगा, ये डेफिनेटली अफसोस होगा जब इतनी बड़ी फिल्म जो सबसे बिगेस्ट ब्लॉकबस्टर में अगर आप दोनों में से एक रोल कर रहे होते तो बहुत खुशी की बात है, लेकिन जब नहीं लिखा, समय से पहले कुछ आ नहीं सकता, समय के बाद नॉट पॉसिबल.
जी बिल्कुल। हम्म। जी, और आपने करण फिल्म के साथ डेब्यू किया बॉलीवुड में।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, करण फिल्म भी बहुत अच्छी चली थी, कई जगह बहुत अच्छी चली, कई जगह थोड़ी कम चली, तो इसीलिए वो सेमी टाइप की पिक्चर थी। तो उसके बाद जो फिल्में आई मुझे अच्छी नहीं लगी ज़्यादा, तो मैंने बहुत रिफ्यूज़ भी की।
हम्म।
एंड उसके बाद टीवी आ गया, एंड टीवी दूरदर्शन में मैंने यानी बहुत ज़्यादा काम किया है, बहुत बहुत, मतलब इतने इतने सीरियल किए हैं कि दूरदर्शन के लिए शूटिंग करते रहते पूरा साल।
यस। आपने बहुत सारे सीरियल्स भी किए। जी।
आ, सुबह एक के लिए करते थे, रात को दूसरे के लिए करते थे। बेताल पच्चीसी करके था शो, उसके लिए रात को करते थे, सुबह युग के लिए करते थे। वहाँ से गुल गुल सनोबर के लिए चले जाते थे, कभी किधर चले जाते थे। बहुत काम किया है, जय माता दी, हिंदुस्तानी, बहुत सारे शोज।
लेकिन आपको ऐसा नहीं लगा कि आपने बड़े पर्दे से छोटे पर्दे की तरफ रुख किया?
अब देखो एक्टिंग तो एक्टिंग है। अब मुझे ये दुख है कि मैंने तब स्टेज नहीं किया, अब मैं स्टेज करने लग गया और इतना मजा आता है।
हाँ। जी।
मैं उल्टा एक्टर हूँ जो तीस चालीस साल तीस चालीस साल <laughs> एक्टिंग करके फिर स्टेज आया, लेकिन मुझे बहुत मजा आता है।
जी, पहले सिनेमा फिर उसके बाद सीरियल, फिर स्टेज।
हमारे दो प्लेज हैं, सोशल मीडिया बच के रहना रे बाबा, वो आएगा अब दिल्ली और वह पूरे इंडिया में, और फिर एक जय श्री राम रामायण।
अच्छा।
तो ये दो शोज में स्टेज पे जो एक्टिंग करने का मजा आता है, that is unreal.
जी जी। Hmm.
हम्म।
और जैसे आपने कहा कि जय श्री राम और मतलब उनसे जुड़ा हुआ, तो उसके बारे में बताइए जो आपका हनुमान का कैरेक्टर और इतने सारे आपने निभाए और आपके पिता से भी आपको प्रेरणा मिली।
हाँ। हाँ। आ, बिल्कुल, हमारे पिताजी ने, हम बच्चे थे, यही होता ना मैं क्यों एक्टर बना, क्योंकि आई थिंक 1973 की बात है, हम डैड के साथ शूटिंग देखने चले गए। हमने कहा हमें देखना है कि आप हनुमान जी कैसे बनते हो, तो उन्होंने कहा बहुत हार्ड है, तुम्हें छः बजे उठ के चलना पड़ेगा।
हम्म।
छः बजे उठ के हम गए और नौ बजे तक उनके वो जो वाइट टेप लगा लगा के एक माउथ बनता था हनुमान जी का, और वो बहुत ही सुपरहिट फिल्म बनी थी जय बजरंग बली।
अच्छा। ओ हाँ।
तो वो शूटिंग हमने देखी थी, बहुत ही हार्ड थी।
जी।
और हनुमान जी की सेवा जो डैड ने उस पिक्चर से स्टार्ट की, वो मतलब हमारी लाइफ में बहुत आई डैड को। जब मुझे याद है रामानंद सागर जी ने जब रामायण जो हिस्ट्री, आई थिंक दूरदर्शन की भी हिस्ट्री है, वो टीआरपीज की हिस्ट्री है, अगर लाइट चले जाती थी तो जनरेटर को जलाने आ जाते लोग, ऐसा हिस्ट्री है वो।
जी। बिल्कुल हिस्ट्री है वो।
उस आ, रोल के लिए जब डैडी को उन्हें ड्रीम में देखा था, तो अगले दिन हमें फ़ोन आया दारा जी को लेके आओ घर पे।
हम्म।
तो मेरे दोस्त थे, उनके बच्चे, उन्होंने कहा लाना है। तो कहा क्यों? तो बोला वो हम ना पापा जी को पता नहीं क्या हो गया, वो रामायण बनाना चाह रहे हैं, वो भी टीवी के लिए, हमें तो आता ही नहीं टीवी काम करना, लेकिन पापा जी बोल रहे नहीं वही करना है और वही होगा।
अच्छा। अच्छा।
और दारा जी हनुमान जी, मैं कहा यार क्या बात कर रहे हैं, डैड नहीं करेंगे, वो 20 साल पहले हनुमान किया था उन्होंने, अब नहीं करेंगे।
हम्म।
बोला नहीं नहीं तू लेके आ। तो मुझे आज भी वो मीटिंग याद है जिस तरीके से उनने कहा कि भाई भगवान का ऑर्डर है, दारा तो भगवान का ऑर्डर कैसे मना कर सकता है।
अच्छा।
तो डैड मना ही नहीं कर पाए और वो हिस्ट्री बननी थी, सच्ची भगवान का ऑर्डर था। जितना प्यार डैड को आई थिंक 200 पिक्चरों में करने से मिला है, रेसलिंग्स करने से मिला है, उन सबसे ज़्यादा हनुमान जी की सेवा में मिला है।
बिल्कुल। इनफैक्ट अभी भी हमारे यहाँ रामायण चली थी और उसके बाद उन्हें जी।
कोविड में भी चली, पूरे लोगों ने फिर देखी, अमेजिंग कि वो ऐसा हिस्ट्री बनी है।
तो आपने भी उसी तरह से आगे किया।
बिल्कुल, मैंने बहुत हनुमान जी का काम किया है। डीडी के भी एक शो में किया है जो आ, वो वो बनाते थे रवि जी, महाभारत वाले लोगों ने बनाया था, तो उसमें मैं हनुमान किया था, बहुत ही हिट शो था वो भी।
जी जी।
तो इतने शो किए कि या, नाम तक याद नहीं आते, अब ऐसा हाल हो गया है।
जी। जी बिल्कुल।
<laughs>
और पंजाबी मूवीज में भी आपने काफी अच्छा काम किया।
विष्णु पुराण नाम याद आ गया, विष्णु पुराण, हाँ हाँ।
अच्छा, विष्णु पुराण में, हाँ।
पंजाबी पिक्चर्स बहुत की मैंने, अभी भी मेरी तीन पंजाबी पिक्चर्स रेडी हैं, वो आएंगी लगेंगी।
अच्छा।
एक निडर है, एक नानक नाम जहाज है, एक गुड़िया है, तीन पिक्चरें अभी कंप्लीट हैं, आएंगी। अब बहुत बैकलॉग हो गया है कोविड की वजह से, इतनी पिक्चरें बन चुकी हैं और उन सबको अब लगना है, इतनी अच्छी अच्छी पिक्चरें हैं, अब कैसे ना कैसे वो कोई सिस्टम बनेगा जो लोग देख पाएँ।
हम्म।
उड़ीका तेरियाँ, चार पिक्चरें, एक बहुत ही सुंदर पिक्चर है उड़ीका तेरियाँ, वो भी है पंजाबी।
अच्छा।
तो यानी इतनी पिक्चरें करते जा रहे हैं, ऊपर वाला देते जा रहा है काम और हम करते जा रहे हैं।
जी बिल्कुल, वो तो सब आपको सराह ही रहे हैं इस बात के लिए।
हाँ
एक आपने बिग बॉस अ, भी किया था, जिसके लिए आपने खिताब लिया था, उसके बाद आपकी जिंदगी में क्या बदलाव आए?
बिल्कुल, हाँ। अब बिग बॉस से बहुत बदलाव आता है, क्योंकि बिग बॉस जब आप करने जाते तो जो आप एक्टर हो लोग आपको पहचानते हैं एक्टिंग से कि यार ये वो पिक्चर में था, ये वो, वो सब आउट हो जाता है।
अच्छा।
और बिग बॉस में इंसान को पहचानते हैं जो गया है, तो वो बहुत बड़ा फर्क पड़ता है।
हम्म।
अगर बिग बॉस का प्यार आपको मिल जाए, देश का प्यार मिल जाए, वो हमारे टाइम होता देश का आदेश है, ऐसा होता था।
हम्म। अच्छा।
अमित जी थे, the great Amit ji was the host, and देश का आदेश है तभी आदमी बाहर जाएगा।
<laughs> ji.
तो मैं तो बोला देश का आदेश है तो मैं तो बाहर जाऊँगा नहीं, मैं ही जीतूँगा।
हम्म।
तो लगता है सोलह साल बिग बॉस में I think I was the only पर्सन, हाँ I was only person जो बोला कि मैं जीतूँगा और जीत के निकला है।
नहीं, आपको पता था, आप बहुत श्योर थे।
बाकी आज तक किसी की हिम्मत नहीं हुई कि मैं बोलूं बिग बॉस मैं जीतूँगा।
हाँ, ऐसा तो जी।
तो आई वाज लकी एंड देश का सच्ची प्यार मिला, एंड बिग बॉस की वजह से बहुत प्यार मिलता है और आपका प्राइस भी डबल हो जाता है बाकी सब कामों के लिए।
अच्छा।
जैसे आप बाहर आते हैं तो प्राइस भी अप हो जाता है और प्यार भी मिलता है, तो इससे बेटर क्या प्लेटफॉर्म है।
हम्म।
तो इट्स वंडरफुल।
आपने मतलब बिग बॉस ही नहीं, आपने बहुत सारे रियलिटी शोज में भी लगातार काम किया, बहुत <laughs> मतलब इतना काम किया कि हाँ।
बाकी बाकी सब शोज में ना थोड़ा बहुत बोलते हैं भाई ऐसा कर दो, उसने उसकी माँ बीमार है, वो बातें बोलते हैं।
अच्छा।
बिग बॉस में आपको एक बार दरवाजा बंद कर दिया तो कुछ नहीं है।
अच्छा।
हाँ, वो दरवाजा बंद तो बंद, उसके बाद आप भूल जाओ।
जी। और कोई ऐसा एक्सपीरियंस, कोई ऐसा किस्सा अ, फिल्म के दौरान का या रियलिटी शो के दौरान का?
बहुत सारे किस्से हमारे तो हजारों किस्से हर जगह के, तो आपको कैसा किस्सा सुनना पसंद करोगे? जब मैं छोटा था, मैं एक फिल्म में काम किया था, मुझे आज भी याद है वो फिल्म की शूटिंग के लिए डैड ने कहा था बिंदु सैटरडे संडे स्कूल नहीं होगा, उस दिन आके शूटिंग करनी है।
जी।
तो मैं चंडीगढ़ जा रहा था, भक्ति में शक्ति थी, बहुत बड़ी हिट पिक्चर थी वो, तो या किसान और भगवान थी आई थिंक। तो मैं प्लेन पकड़ के चंडीगढ़ लैंड हुआ और तब बहुत छोटे एयरपोर्ट होते थे, तो एयरपोर्ट पे हजारों लोग और सब वेट करके बिंदु जी आ रही हैं, बिंदु जी आ रही हैं।
हम्म हम्म हम्म। अच्छा।
<laughs> जब मैं उतरा तो छोटा सा बच्चा और मेरा आदमी आया, बोला पाजी चलो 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 बिंदु जी चुपचाप चलो।
<laughs>
मैं क्या हुआ? बोला ये पूरे एयरपोर्ट का मतलब क्या बिंदु जी आ रही है। <laughs> तो बिंदु जी हमारी बहुत क्लोज है, बहुत उनकी चिट्ठियाँ मेरे घर आई और मेरी चिट्ठियाँ उनके पास पहुँची, तो <laughs> हँसी आती है। उनका बी है, मेरा वी है, लेकिन बहुत प्रेस वाले अभी तक मेरे को भी बी से ही लिखते हैं, बिंदु दारा से ही।
अच्छा, तो ये बहुत अच्छी कंफ्यूजन क्रिएट हो रखी है।
तो आई थिंक बिंदु जी को बहुत तकलीफ आई। <laughs> बहुत ही ग्रेट औरत है वो, एंड वो भी हमारे बहुत क्लोज है, तो उनके साथ भी कभी भी टांग खींचते रहते हैं।
जी।
बहुत सारे किस्से हैं हमारे तो शूटिंगों में। अक्षय कुमार के साथ पाँच पिक्चरें की, सलमान के साथ पाँच की, अजय देवगन के साथ उसने बहुत टांग खींची।
जी।
तो टांगे खींचने वाले किस्से तो हमारे पास लाखों हैं, बहुत बहुत कॉमेडियाँ चलती रहती।
उनका नेचर भी बहुत लाइवली है, आपका भी है, तो कुछ ना कुछ ऐसा तो होता ही होगा सेट पे।
बिल्कुल बिल्कुल। अक्षय कुमार के साथ शूटिंग कर रहा था, यही पिक्चर कमबख्त इश्क, तो हम लोग चले गए, वो इटली में थे शूटिंग करते टाइम, तो इटली में से शॉपिंग चले गए और अक्षय गाड़ी में बैग मेरा रह गया, तो बाहर आए तो वो आया मेरे पास और बोला सुनी तू शॉपिंग की तो बैग नहीं लाया?
हम्म हम्म हम्म।
बैग? ओहो मैं बैग भूल गया। मैं, मैं उतरा तो पूरे होटल में हर जगह एक एक मेरा कपड़ा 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 गाड़ी तक कपड़ा छोड़ के आया था। तो ऐसे ऐसे कॉमेडियाँ करते रहते हैं वो लोग।
अच्छा।
कॉमेडी फुल टाइम ऑन रहती है। अक्षय लव्स टू pull legs, joke around. भाई also loves to, Salman also, Ajay also, तो ये सब मजे करते हैं।
hmm.
Sanju, Sanjay Dutt is also one, यानी जो बोलते हैं बहुत ही बढ़िया दिल के साफ आदमी और बहुत कॉमेडी, तो इन सब के साथ काम करने में बहुत मजा आता
ji. जी। अच्छा, फिल्म्स में तो आपने बहुत काम किया, लेकिन एक बात है कि आप लीड रोल से सपोर्टिंग रोल्स में ज़्यादा नजर आए, तो इसकी क्या वजह रही?
है। जब मैंने करण पिक्चर की तो मैं बोला सेमी हिट हुई, उसके बाद एक दो और पिक्चरों में मैंने काम किया और मुझे लगा यार ये यानी बहुत बड़े हीरो बनने का चांस नहीं है, तो बोला चलो टेलीविज़न में काम कर लेते हैं। तो टेलीविज़न में जाके मेन मेन रोल्स मिलने लग गए।
हम्म।
तो टेलीविज़न में जब काम करना स्टार्ट किया तो टेलीविज़न चलता रहा चलता रहा, उसमें बहुत मेन रोल होता था, कभी विलन के बहुत रोल मिलते थे मुझे, और मैं बहुत खतरनाक विलन था, मतलब बेताल पच्चीस में मुझे आज भी याद है, जुल्म का दूसरा नाम है जुल्माटो, और लोग डरते बहुत थे, बहुत डायलॉग है उसमें, यानी विलन वाले रोलों के तो बहुत है।
अच्छा। जी। एक डायलॉग हो जाए।
ये एक और शो था हमारा बहुत हिट हुआ था, चंद्रमुखी, चंद्रमुखी दूरदर्शन पे ही आया था, तो उसमें भी मेरा नाम था ठाकुर भानु प्रताप सिंह, तो भानु प्रताप भी बहुत ही डेंजरस था, तो लोगों को बहुत मजा आता था ये नेगेटिव रोल्स देखने।
हम्म। दूरदर्शन पे ही आता था। हम्म। हम्म।
काकूटी मेरी मलिका ऐसे करके जाता था, कॉमेडी करते करते, और फिर बहुत डेंजरस हो जाता था, जो मतलब तस्करी करने वाला, जंगल में पेड़ वेड़ काटने वाला, एनिमल्स, ऐसा टाइप का था।
हम्म।
तो बहुत विलन्स के रोल मिले मुझे। लेकिन सडनली 2000 में डेविड धवन और साजिद नडियाडवाला ने मुझे बोला कि भाई तेरे लिए बहुत अच्छा रोल लिखा है विंदु, तू आजा, पिक्चर करेगा तो मुझसे शादी करोगी। और वहां से सडनली कॉमेडी स्टार्ट हो गई।
अच्छा।
तो यहाँ टाइप कास्ट का भी बहुत बड़ा प्रॉब्लम है, जब आपको एक चीज मिलती है तो वही मिलने लग जाती है।
हम्म।
टीवी में बहुत सारे रोल्स मिले, मोस्टली डेंजरस विलेनस टाइप्स, और यहाँ मिला कि भाई कॉमेडी कॉमेडी करते हुए ईगल गैंग, तो वहां से कॉमेडी स्टार्ट हुई और फिर कॉमेडी के ही रोल मिलने लग गए फिल्मों में।
हम्म।
तो लोग जैसा पसंद करते हैं आई थिंक वैसा ही होता है। अभी आजकल तो हनुमान जी के डायलॉग हम लोग बोल रहे हैं पूरे जय श्री राम में, लाइव शो है, तो लाइव शो में जो, जो हनुमान जी के डायलॉग होते हैं वो बोल रहे हैं, और एक कॉमेडी प्ले है सोशल मीडिया, उसमें हम सोशल मीडिया का मजाक उड़ा रहे हैं कि भाई कैसी चीज़ है ये, क्या, क्या किया है इसने, कैसे चेंज किया है।
हम्म। जी। हम्म। हम्म।
हमारे टाइम पे मुझे आज भी याद है डीडी जैसे होता था, पहला ओनली होता था चैनल एक ही, अब लाखों चैनल आ गए हैं। अभी भी डीडी सबसे मेन है क्योंकि गांव खेड़े हर जगह डीडी पहुंचता है, लेकिन सोशल मीडिया ने ऐसा कर दिया कि सबके हाथ में एक फोन दे दिया है और सारे के सारे व्लॉगर ब्लॉगर हो चुके हैं, <laughs> सब इंस्टा पे रील बना रहे हैं।
हम्म। बिल्कुल। बिल्कुल।
तो ये एक अलग ही दुनिया आ गई है। अभी इस पे भी हम लोग भी रील बनाते हैं, लोग हंसते हैं, मुकेश ऋषि जी और राजन के साथ रील बनाते हैं, लोगों को बहुत मजा आता है।
बिल्कुल। हाँ।
तो life is changing very fast.
हाँ जी, आप एक इतने बड़े लेजेंडरी दारा सिंह जी के बेटे हैं, तो कोई प्रेशर रहा हमेशा से, मतलब एक चैलेंज रहा, लोगों ने हमेशा ये देखा कि आपसे ज़्यादा एक्सपेक्टेशंस रही हमेशा लोगों की।
आ, नहीं, मेन क्या होता है कि जब हम स्टार्ट करते हैं, अब मेरा बेटा है फतेह, वो फिल्मों में आ रहा है और वो खुद आना चाहता है अपने बलबूते पर। सात आठ साल हो गए, वो रेडी हो रहा है और वो खुद अपने आप कर रहा है हर चीज़। He doesn't want anybody's help, तो दैट इज़ वेरी गुड। हमारे टाइम पे ऐसा नहीं होता था। हमारे टाइम पे यार हम, हम ही एक पिक्चर बना लो, खुद ही बना लो, दोस्त वोस्त से बना लो, वो अलग सिस्टम था। अब अलग सिस्टम है, अब जो बच्चे हैं वो अलग करना चाहते हैं।
हम्म।
तो हमारे टाइम पे प्रेशर ऐसा कुछ था नहीं। मेन चीज़ क्या है कि जब आदमी की लाइफ सेट होती है और उसे वो दो रोटी जो है वो कमाने का जो बहुत ज़्यादा टेंशन नहीं होता, तो इतना प्रेशर नहीं होता।
जी।
तो आई कैन अंडरस्टैंड जो लोग बेचारे अपना घर चलाते हैं एक्टिंग से और उन्हें अपना बिल भरने हैं, इलेक्ट्रिसिटी भरना है, गाड़ी का बिल भरना है, ईएमआई भरना है, उनके लिए बहुत तकलीफ होती है। लेकिन एक फैमिली में एक आदमी आता है, वो काम करता है और वो एक फैमिली में ऐसा कर देता है कि दूसरों को टेंशन नहीं होती। तो हमारे पिताजी वो करके चले गए। अब हमारा फर्ज बनता है कि हम उसे बढ़ाएं, ना कि घटाएं, और अपनी मेहनत करके जितना हो सके उसे आगे बढ़ाएं।
हम्म। उससे पिताजी की बात कर रहे थे हम, तो पिताजी के लिए आ, कुछ बताइए बचपन की कुछ याद।
हमारे पिताजी अलग टाइप के इंसान थे। वो हम पैदा सिख हैं, हनुमान जी की बहुत सेवा की है, लेकिन उनने कभी भी हमें सिखाया था कि हिंदू, मुस्लिम, सिख और ईसाई सारे ही हैं भाई भाई। ये उनका एक फिक्स था। और एक उनने पोएम भी बनाई थी, और वो पता नहीं अभी यहाँ <laughs> दीदी भी आपको सुना दे, रख सकते हैं तो रख देना, नहीं तो नहीं।
जी बिल्कुल।
हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई सारे ही हैं भाई भाई। काम, क्रोध, लोभ, मोह, अहंकार के इन पुतलों को कुदरत ने बनाया और फिर इनका नाच देखने के लिए उस्तादों को रचाया। उस्तादों ने अपने अपने ढंग से सभी सेवकों को कुदरत तक पहुंचने का रास्ता बताया। अब कुदरत एक, रास्ते अनेक, कर दिया भाई भाई को एक दूसरे से पराया। एक कहता है मेरा रास्ता अच्छा है, दूसरा कहता है मेरा तेरे से अच्छा है, तीसरा कहता है मेरा तुम दोनों से अच्छा है, चौथा कहता है तो वो तीनों से अच्छा है।
जी।
सदियों से चले आ रहे इस बहस का आज तक अंत नहीं हो पाया और यहां से करोड़ों चले गए लेकिन एक भी वापस नहीं आ पाया जो कर सकता था सारे झगड़ों का सफाया। बारी कुदरत तेरी माया, तेरी माया, तेरी माया।
क्या बात है, बहुत खूब, बहुत ही बढ़िया।
तो he was born a Sikh, he was Hanuman ji bhakt and sevak, but he taught us के याद रखना कभी लाइफ में तुम्हें जिससे प्यार हो जाए तुमने उससे शादी करनी है, तुम्हें टेंशन नहीं करनी। कभी एक बार जिंदगी में फेल भी अलाउड है स्कूल में, टेंशन नहीं करना।
हम्म। अच्छा।
एक बार तो कोई भी फेल हो सकता है, जो दो बार फेल होगा तो, तो पढ़ाई तुम्हारे लिए नहीं है।
हम्म।
तो हम बच्चे कभी फेल नहीं हुए। हमने मुस्लिम, क्रिश्चियन, पंजाबी, गुजराती सबसे फैमिली में शादी की। और हमारे जो बोलते हैं ना, जो वन इंडिया, जो सबका साथ सबका विकास वाला सिस्टम हमारे डैड का था। And we we very happy family, तो this is how we are.
तो आज Guftgoo पे आप किसको, किन लोगों को याद करना चाहेंगे?
भाई Guftgoo पे डैड को तो हमारे भगवान जैसे हैं, माँ बाप, माँ बाप भगवान होते हैं और हम भगवानों का नाम लेते हैं, प्रे करते हैं सबको, क्योंकि इतना कन्फ्यूजन है कि ऊपर कौन सुन रहा है हमारी, साथ में माँ बाप का नाम लेते हैं तो उनको तो हमेशा ही याद करते हैं।
जी। जी।
एंड बाकी सबको हमारे तो यानी मेरा क्या मेमोरी वन डे वाली मेमोरी है, आज जो हुआ मैं कल भूल जाता हूँ, ऐसी की तैसी कल is a न्यू डे, तो वो उठेंगे फिर चलेंगे, तो ज़्यादा याद वाद करने से फ़ायदा नहीं है, ट्राई करके आगे बढ़ते जाओ।
अच्छा। <laughs> बहुत बढ़िया।
पर माँ बाप तो एक जो बोलते हैं ना डीएनए के अंदर है, तो वो तो रहेंगे।
जी। विंदु जी, इतनी फिल्म्स आपने की हैं, तो कोई ऐसा मज़ेदार किस्सा जो आप हमारे साथ शेयर करना चाहें?
<laughs> बहुत सारी फिल्मों में बहुत सारे किस्से हैं, कॉमेडी तो चलती रहती है हमारी बहुत। आ, मुझे लगता है अभी अभी जो एक पिक्चर हमारी आई है फोरेंसिक, उसमें <laughs> हम शूटिंग कर रहे थे मसूरी में, और वहाँ मैं, राधिका आप्टे और I think I think Vikrant नहीं था उस दिन, तो लड़ाई हो गई। तो लड़ाई हो गई तो मुझे लगा यार ये कोई क्या हो रहा है, देखो तो लड़ाई चलती जा रही है, धपा धप धपा धप चलते हैं। मेरे को लगा यार अभी रुक जाएंगे, अभी रुक जाएंगे। तो कोई लोग थे जो क्राउड के और हमारे यूनिट के, तो एंड में मुझे जाना पड़ा रोकने के लिए, और वो हिल गया ये कहाँ से आ गया। <laughs> तो मैं रोका कि क्या कर रहे हो भाई, कोई कुछ ऊपर ऊपर ना पहुंच जाए।
अच्छा।
बोला भाई पहली बार हमने देखा कोई सेलिब्रिटी आके हमारी फाइट रोक रहा है, तो रोक दी।
अच्छा।
तो ऐसे तो ये तो ऐसी फाइट वाले किस्से हैं, कॉमेडी के तो बहुत हैं हमारे साथ।
हाँ।
मैं आपको बता रहा हूँ कि ये बहुत तंग करते थे, सलमान भी बहुत तंग करता है, अक्षय भी बहुत तंग करता है, अजय देवगन, संजू तो बहुत ज़्यादा उल्टे पुल्टे प्लानिंग के साथ कॉमेडियाँ करते हैं ये लोग।
अच्छा। प्लानिंग के साथ किया जाता था।
हाँ, तो इनके बहुत सारे किस्से हैं, इनके तो जितने सुनाए कम है।
<laughs>
यानी आपको अभी <laughs> ये अजय देवगन का जो आपको बताया किस्सा है कि हम लोग शूटिंग कर रहे हैं, काजोल आ गई, सन ऑफ सरदार की शूटिंग चल रही है पंजाब में, फर्स्ट क्लास।
तो बताइए ना कोई किस्सा।
एक तो संजू को मैं अलाउड नहीं था लेके जाना, क्योंकि संजू बोलता था बिंदु चंडीगढ़ चले, चंडीगढ़ मेरा भाई रहता है और हमारे दोस्त है चंडीगढ़, राजू को बोल चंडीगढ़ चले, तो वो राजू बोलते नहीं नहीं, राजू मतलब अजय देवगन को राजू बोलते हैं, राजू उसके बड़े पेट नेम है, दो तीन पेट नेम है उसके।
अच्छा। अच्छा।
तो आ, उसको बिंदु संजू को मत लेके जाना, क्योंकि रात को फिर इसका कोई भरोसा नहीं, लेट हो जाएगा और मार लेंगे एक दो, फिर वापस नहीं आएगा और मेरी शूटिंग डिस्टर्ब होगी। मैं कहा नहीं नहीं अब मैं ले जाऊंगा। तो संजू को ऐसे हम लोग निकाल के ले जाते, वापस आ जाते। एक बार अजय देवगन आया, भाई बहुत बढ़िया शॉट हुआ है, बहुत मजेदार शूटिंग है, काजोल आज खाना बनाएगी सबके लिए और पूरा पार्टी होगी।
अच्छा।
तो हमने कहा यार अजय देवगन पार्टी दे रहा है, मजा आ गया।
हाँ, हाँ।
तो काजोल खाना वाना बना के वो रेडी थी। सडनली इनने हमें कुछ खिलाया, बहुत ही टेस्टी टेस्टी मीठा बना के, और वो था ऐसा मिर्चों से भरा कि <laughs> जो भी आता था उसको खिला के, उसकी धज्जियाँ उड़ा के, फिर उसको दूसरा जो एक्टर आ रहा है उसकी वेट कराते थे कि अब इसको कराएंगे, ऐसे कर करके टांगे खींचते थे, हाँ सबकी टांगे खींचते थे।
अच्छा। <laughs> सबको।
तो ये मज़ा है कि जब आप काम करते हो तो आप बहुत मेहनत करते हो, पर शाम को जब काम खत्म हो जाए तो रिलैक्स होके मज़े करो। कोई जो बोलते हैं आर्मी वाला एटमॉस्फेयर नहीं रखते थे शूटिंग में, कॉमेडी चलती थी डे टाइम में आर्मी।
विंदु जी, आपकी फिटनेस का क्या राज है, क्योंकि ये तो सब जानना चाहते हैं, ये आपके फादर से आपको मिला या फिर?
नहीं, आ, मुझे लगता है कि फिटनेस बहुत ज़रूरी है। हेल्थ is wealth. सारा पैसा का पैसा धरा रह जाएगा पूरा दुनिया का अगर आपकी सेहत नहीं होगी। तो आई थिंक सबसे इम्पोर्टेंट सेहत है और उस पर हमें कंसंट्रेट करना चाहिए।
जी बिल्कुल।
मैं 58 हो गया हूँ, लेकिन वो जब एज बोलते हैं 58 तो लगता है 58, लेकिन मेरा दिल बोलता है मैं तो 18 ही हूँ।
Age is like a number.
तो हाँ, तो आप उस वैसे आ, सोचें, वैसे चलें और मेहनत करें थोड़ी सी, because जब आपका ब्रेन चलता रहेगा और आपकी लातें चलती रहेंगी, दोनों चीज़ें चलती रहेंगी तो आपको कभी प्रॉब्लम नहीं आएगी।
Yes.
तो हमारे गांव खेड़े में, हमारे, मुझे याद है हमारे बापूजी पंजाब में, हरियाणा में, यहाँ सब सौ सौ साल तो इनके लिए मजाक होता था।
हम्म।
तो अब वैसा नहीं है, अब तो पता नहीं कौन से कौन से एज में हार्ट अटैक आने लग गए हैं, स्पेशली आफ्टर कोविड। तो लोगों को जो ये समझना पड़ेगा कि health is the main thing.
आप इतना काम करते हैं और इतना काम किया आपने, लेकिन फुर्सत के लम्हों में विंदु जी क्या करते हैं?
फुर्सत के लम्हे में भाई अब ट्राई करते हैं कि फैमिली के साथ टाइम स्पेंड हो। आ, आजकल बच्चे जो हैं वो पहले जैसा नहीं रहा कि बहुत ज़्यादा माँ बाप के साथ टूटे, हमारे बच्चे बड़े भी हो गए अब। तो फुर्सत के टाइम पे मुझे पसंद है कि आराम से रिलैक्स करूं, थोड़ी सी एक्सरसाइज करें, फैमिली के साथ टाइम स्पेंड करें। पेट्स हैं, एक कुत्ता है, एक बिल्ली है, उनके साथ खेलते रहें, वो भी एक बहुत अच्छी चीज़ है। जब पेट्स होते हैं तुम्हारे तो वो भी जब आप जाओ तो चाहे कोई आपके साथ ज़्यादा ठा ठा नहीं कर रहा, वो तो खेल रहे हैं फुल टाइम, इतना बंडल ऑफ एनर्जी है, उनकी एनर्जी आपके अंदर भी आती है।
हम्म।
तो I think main चीज़ ये है कि टेंशन नहीं लेना, life has its own course और वो चलेगी।
हम्म, राइट।
आप अपना बेस्ट दो एंड हेल्थ का ख्याल रखो।
गोल्डन एरा के कोई और एक्टर जो आपको पसंद हो?
आ, भाई हम बहुत क्लोज हैं बहुत एक्टर्स के साथ। मनोज जी, मैं, हम उनके घर में ही रहते थे फुल टाइम। तमिंदा अंकल, हम उनके ही घर में रहते थे फुल टाइम। तो ये जो है ये सब हमारे बहुत क्लोज है। गोली चाचा रंजीत जी, तो वो हमारे सामने रहते थे, डैनी जी पास में।
हम्म।
ये जो बोलते हैं फैमिली के जैसे हैं, आज भी फैमिली के जैसे हैं।
हम्म।
तो ऑब्वियसली के इनके बच्चे भी हमारे फ्रेंड्स हैं, फैमिली फ्रेंड्स हैं, सेकंड जनरेशन, अब थर्ड जनरेशन भी फ्रेंड होगी। तो बहुत सारे लोग हैं।
हम्म, और मुमताज आंटी के साथ आपकी क्या यादें?
मुमताज़ आंटी, मुमताज़ आंटी ने उनकी जो बहन थी उन्होंने मेरे चाचा जी के साथ शादी कर ली, तो वो एकदम फैमिली हो गई।
हाँ हाँ। अच्छा।
तो उनका घर में आना जाना, अभी भी आना जाना, मयूर जी के साथ हमारे फैमिली हो गई वो ऑब्वियसली डैडी के साथ, वो हमारी चाची हो गई है एक्चुअली, चाची की बहन मुमताज़ आंटी, तो अभी भी रिलेशन है।
हम्म। हम्म।
जब भी उनका कोई बैड न्यूज़ डाल देता है कि भाई मर गई मुमताज़, तो फिर मुझे फ़ोन करना था, आंटी तो यार बिंदु कितनी बार मारेंगे मुझे, कितनी बार, क्यों मार रहे हो मुझे, क्यों मार रहे हो?
अच्छा। <laughs>
तो बेचारी बहुत दुखी हो जाती है। बहुत ही sweet and full of energy, wonderful. मुझे आज भी याद है हम उनके घर पे जाते थे और वो शूटिंग पे जारी होती थी, तो शूटिंग पे उनके साथ कभी चले जाते थे।
हम्म।
एक आध उनके गाने की शूटिंग हमने देखी है लाइव।
अच्छा।
तो हमने बहुत शूटिंगें देखी हैं लाइव, बहुत गाने देखे हैं बनते हुए, बहुत चीज़ें देखी हैं।
हम्म हम्म। हम्म हम्म। जी।
बड़े बड़े सिंगर्स, लता जी, किशोर दा, सबको हमने लाइव परफॉर्म करते गाते हुए देखा है। मोहम्मद रफ़ी जी को, सबको देखा है, सबकी गोद में खेले।
विंदु जी, हमारी दुआ है कि आप, आपका सफ़र यूं ही चलता रहे और कामयाबी हासिल करते रहे।
आप लोग सबका प्यार रहेगा तो ऐसे ही चलता रहेगा। Best of luck to everybody watching the show, God bless everybody. And बस जैसे हमने पहले बोला है, हेल्थ is wealth.
Yes,
तो याद रखें, थोड़ी सी वर्जिश, थोड़ा सा एक्सरसाइज, थोड़ा सा जो भी कर सकते हैं, जितना भी कर सकते हैं, सीढ़ियाँ चढ़ सकते हैं, जो भी कर सकते हैं, प्लीज़ करें सबके सब।
आप यहाँ आए उसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया।
वेलकम.
तो नाज़रीन, Guftgoo में फ़िलहाल इतना ही। अगले हफ्ते फिर होगी आपसे मुलाकात एक नई शख्सियत के साथ। तब तक के लिए हमें दीजिए इजाज़त। आदाब।
चेक।
जाना पड़ेगा।
अरे बाजी छोड़ के।
एक महीना गुजर गया कंप्लेन किए हुए।